Hi hello everyone, welcome back to my channel DAAWAT. तो चलिए आज का जो cake है उसमें ना ही एग है, अवन है, ना मैदा है, ना ही हम लोग इसमें चीनी यूज़ करेंगे और ना ही दही का यूज़ करेंगे। एकदम सॉफ्ट सा और बहुत ही ज़्यादा माउथ मेल्टिंग देख ही सकते हैं, बढ़िया सा cake बनता है।
आप चाहे तो इसे बच्चों के लिए बना सकते हैं, इसमें चीनी भी नहीं है और मैदा भी नहीं है और दही का भी इसमें हमने बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। oven भी नहीं है, कुकर में हम लोग इसे बेक कर सकते हैं, कढ़ाई में बना सकते हैं और इसके रिजल्ट्स भी आप लोग देख सकते हैं गाइज। इसे खाकर या देखने के बाद कोई भी नहीं कहेगा कि इसे हमने बिना अंडे के और बिना oven के बनाया है। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पर cake बनाने से पहले हम लोग इसका जो टिन है, मोल्ड है, वो तैयार कर लेते हैं। तो आज मैंने यहाँ पर ये साढ़े पाँच इंच का इसका जो डायमीटर है वो स्टील का डब्बा लिया है, टिफ़िन वाला। आप चाहे तो कोई भी टिन या मोल्ड ले सकते हैं। साढ़े पाँच या छः इंच के टिन में इसे बना सकते हैं। सबसे पहले इसे ऑयल से हमने ग्रीस कर लिया है अच्छे से। अब इसके अंदर हम लोग बिल्कुल भी बटर पेपर का भी यूज़ नहीं करेंगे। आज मैंने यहाँ पर आधा चम्मच डाल दिया है इसमें गेहूं का आटा और इस तरह से हम लोग इसे अंदर से डस्टिंग कर लेंगे। इससे क्या होगा, अंदर हमने ऑयल लगा लिया है, उसके ऊपर एक परत सी या लेयर सी जम जाएगी पतली सी आटे की और इसके बाद हमें यहाँ पर बटर पेपर, पाँच मिनट पेपर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बिना बटर पेपर के आज हम लोग ये टिन तैयार करेंगे। एक्स्ट्रा का मैदा मैं यहाँ पर निकाल रही हूँ, बिल्कुल निकाल लिया है। अब ये टिन तैयार है, इसे रख देते हैं साइड में। अब बनाते हैं cake के लिए बैटर। तो यहाँ पर बड़ा सा बोल लिया है, उसमें डाल दिया है आधा कप गुड़। तो यहाँ पर गुड़ आप लोग अपनी मिठास के हिसाब से थोड़ा सा एक दो चम्मच बढ़ा भी सकते हैं, नहीं तो कम भी कर सकते हैं। आधा कप से हमारा जो cake है अच्छे से मीठा हो जाता है। आधा कप गुड़ मैंने यहाँ पर छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। उसमें मैंने वन फोर्थ कप यहाँ पर डाल दिया है हल्का सा गर्म पानी। तो आज हम लोग ना यहाँ पर गुड़ की चाशनी वगैरह नहीं बनाएंगे या इसे गैस के ऊपर गर्म नहीं करेंगे। गर्म पानी यूज़ करने से हमारा जो गुड़ है दो मिनट के अंदर अंदर ही यहाँ पर मेल्ट हो जाता है। इस तरह से हमें इसे मिक्स करना है। दो मिनट में ही हमारा जो गुड़ है वो पिघल गया है, देख सकते हैं। यहाँ पर इसे गैस के ऊपर पकाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हल्का सा गुनगुना गर्म पानी मैंने यहाँ पर यूज़ किया था। तो यहाँ पर ये जैगरी गुड़ यहाँ पर पिघल चुका है, इसमें अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो चुका है। इसके बाद इसमें दो टेबलस्पून मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ कुकिंग ऑयल। रिफाइंड ऑयल मैंने यहाँ पर लिया है, सनफ्लावर ऑयल। उसी के साथ में पाँच से छः ड्रॉप मैंने इसमें वनीला एसेंस भी डाल दिया है। अच्छी तरह से हमें ऑयल और वनीला एसेंस, ये जो पानी वाला गुड़ का मिक्सचर है, उसमें मिक्स कर देना है। ये बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा अभी गर्म नहीं होना चाहिए, एकदम नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे ये आ चुका है, क्योंकि हमने शुरुआत में ही बहुत ज़्यादा गर्म पानी इसमें यूज़ नहीं किया था। तो अब ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आ चुका है। इसके बाद इसके ऊपर एक छलनी रख देंगे और इसमें डाल देंगे एक कप गेहूं का आटा। तो यहाँ पर चाहे तो आप लोग मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आज हम लोग ये जो cake है ये गुड़ और आटे से बना रहे हैं। इसी के साथ में दो चम्मच हमने इसमें डाल दिया है मिल्क पाउडर। इसके बाद वन टीस्पून डाल दी है बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून यानी कि आधा टीस्पून हमने इसमें डाल दिया है बेकिंग सोडा या खाने का सोडा।
इसी के साथ में हम लोग इसमें चुटकी भर के करीब नमक डाल देंगे, क्योंकि किसी भी मीठी चीज़ में हल्का सा अगर नमक होता है, देखिए मैं नमक डाल रही हूँ, हल्का सा नमक होता है तो वो मीठी चीज़ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। सारी चीज़ें यहाँ पर छान लेंगे। अगर आप लोगों के पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप लोग स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मिल्क पाउडर से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा और एकदम स्पॉन्जी सा cake तैयार हो जाता है। तो चलिए सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर ड्राई इंग्रेडिएंट्स छान लिए हैं। अच्छे से यहाँ पर विस्कर से हम लोग इसे मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे ज़ोर ज़ोर से फेंटना नहीं है। आज के cake में बिल्कुल भी अंडा नहीं है, दही भी यूज़ नहीं किया है। तो यहाँ पर ये मिक्सचर बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है गाइस, तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा दूध इसमें ऐड कर देती हूँ। तो लगभग मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप यानी कि एक चौथाई कप दूध मिला दिया है। नॉर्मल ठंडा वाला रूम टेम्परेचर वाला दूध हमें इसमें यूज़ करना है, गर्म या बहुत ज़्यादा ठंडा दूध इसमें ऐड नहीं करना है। इसी के साथ में और एक चौथाई कप यानी कि टोटल मैंने यहाँ पर आधा कप के करीब दूध इसमें ऐड कर लिया है और यहाँ पर हम लोग cake के लिए बैटर तैयार कर रहे हैं। तो शुरुआत से ही आप लोगों ने देखा है मैंने यहाँ पर अंडा यूज़ नहीं किया है, दही इसमें नहीं डाला है, विनेगर भी हम लोग नहीं यूज़ करेंगे। तो बहुत ज़्यादा हेल्दी cake है, बिना मैदे से बनता है, बिना चीनी से बनता है। तो आप लोगों को भी अगर हेल्दी वर्जन cake का चाहिए तो आप लोग इस तरह से ये गुड़ वाला jaggery cake ज़रूर बना सकते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर ये cake का बैटर हमारा तैयार हुआ है। यहाँ पर बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं गाइज, ना ही इससे बैटर हमारा बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए, ना ही थिक होना चाहिए। थोड़ा सा ये मैदे वाले cake से थोड़ा सा थिक होता है, गाढ़ा होता है, क्योंकि गेहूं का आटा है गाइज, तो इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाइएगा। अगर बहुत ज़्यादा पतला ये बैटर बन जाता है तो हमारा गेहूं के आटे से बना हुआ cake अच्छे से नहीं फूलेगा। तो इसी तरह से थोड़ा सा थिक वाला बैटर हमें चाहिए। तो सारा बैटर मैंने ग्रीस किए हुए टिन में डाल दिया है, जो हमने पहले से ही ग्रीस करके रखा था उसमें। इस तरह से अच्छी तरह से ये जो डब्बा है इसे हम लोग टैप कर लेंगे, थोड़ा सा इवनली इसे स्प्रेड कर देंगे। अब हम लोग इसके ऊपर चाहे तो नट्स डाल सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, नहीं तो प्लेन भी रख सकते हैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप लोग इसके ऊपर टूटी फ्रूटी डाल सकते हैं, चोको चिप्स डाल सकते हैं। तो ये हेल्दीएस्ट cake बनने वाला है। आप एकदम बेझिझक होकर बच्चों के लिए इस तरह से ये cake ज़रूर बना सकते हैं गाइस। बिल्कुल भी यहाँ पर ये नहीं है कि मैदा यूज़ किया है, चीनी बच्चों के लिए ज़्यादा अच्छी नहीं होती, ऐसा अगर आप लोगों को लगता है तो ये jaggery cake ज़रूर बनाइए। बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स है, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनता है। ऐसा नहीं है कि गुड़ के साथ आटे के साथ बना है तो टेस्टी नहीं बनेगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। चलिए सारे नट्स मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं, थोड़े से बादाम डाल दिए हैं ऊपर से। अब इसे बेक करने की बारी है, तो बिना अवन के आज हम लोग घर के कुकर में इसे बेक करेंगे। तो कुकर मैंने पाँच मिनट पहले ही गर्म किया है लो टू मीडियम फ्लेम पर। अभी अच्छे से गर्म हो चुका है, नीचे स्टैंड रखा है और स्टैंड के ऊपर रख दिया है cake. इसके बाद अगर आप लोग भी मेरी तरह कुकर में इसे बेक कर रहे हैं ना, तो अंदर की रबर की रिंग और ऊपर की सीटी आपको निकाल लेनी है। अगर कढ़ाई में पतीले में बेक कर रहे हैं तो अच्छे से ढकने वाला या हवा पास ना हो ऐसा ढक्कन या लिड आपको इसके ऊपर रखनी है। तीस या पैंतीस मिनट तक लो फ्लेम पर ही इसे बेक करना है गाइस। ओटीजी का टेम्परेचर स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा।
तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइस, पूरे 35 मिनट्स के बाद हमारा केक अच्छे से बेक हुआ है। कलर और राइस भी कितना अच्छे से हो चुका है, देख ही सकते हैं, अच्छे से फूल चुका है। तो इसके अंदर टूथपिक डालकर चेक कर लेते हैं, एकदम क्लीन आ चुकी है। इसका मतलब है हमारा केक अंदर तक अच्छे से बेक हुआ है। चलिए इसे बाहर निकाल कर हम लोग पूरी तरह से ठंडा होने देंगे, बाद में इसे हम लोग टिन के बाहर निकाल लेंगे। तो एकदम बढ़िया सा हेल्दी सा ये हमारा बिना चीनी के साथ, बिना मैदे के साथ आटे वाला, गेहूँ के आटे वाला जो गुड़ के साथ बना हुआ केक है, jaggery cake, वो यहाँ पर बनकर बिल्कुल तैयार हुआ है। ठंडा होने के बाद हम लोग इसे चाकू की मदद से इसके साइड्स लूज़ कर लेंगे और इसे बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पर इसके साइड्स मैंने लूज़ कर लिए हैं। एक प्लेट में इसे इस तरह से उल्टा कर लेंगे, बहुत ही आराम से निकल कर आता है। और हाँ, इसी के साथ में आज हमने यहाँ पर बिल्कुल भी बटर पेपर का भी यूज़ नहीं किया था, तो भी केक बहुत अच्छे से डिमोल्ड हो चुका है, बिल्कुल भी अंदर चिपकता नहीं है। तो आपके पास भी अगर ये कुछ सामान नहीं है बेकरी का, बटर पेपर वगैरह नहीं है, तो भी आप लोग आराम से इस तरह का ये जो हेल्दी केक है, जैगरी के साथ गुड़ के साथ बना हुआ केक है, ये ज़रूर बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी है, साथ ही साथ में टेस्टी भी है और ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है ये भी यहाँ पर देख सकते हैं गाइज। एकदम रोई जितना सॉफ्ट एक केक बनता है। इसे खाने के बाद, टेस्ट करने के बाद कोई भी नहीं कहेगा कि हमने इसे गेहूं के आटे से और बिना चीनी के, बिना अंडे के, जैगरी के साथ, गुड़ के साथ बनाया है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप लोग भी ये हेल्दीएस्ट केक, बिना चीनी वाला, बिना मैदे वाला केक ज़रूर अपने लिए, बच्चों के लिए बना कर देखिएगा, एकदम परफेक्ट रिजल्ट्स मिलते हैं। ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ पर काटने से ही आप लोगों को पता चला होगा कि कितना ज़्यादा ये केक सॉफ्ट बनता है। देखिएगा इसका सॉफ्टनेस, अंदर की जाली भी देख सकते हैं। तो एकदम मैदे वाला केक जिस तरह से बनता है ना, उसी तरह से इसका टेस्ट भी आता है, टेक्सचर भी आता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है।
इस तरह से ये हेल्दी केक की रेसिपी ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिएगा, आप लोगों को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आप लोगों को अगर आज का वीडियो, आज की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे दावत चैनल को ऐसे ही बहुत सी रेसिपीज़ देखने के लिए सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह से एक नए से वीडियो के साथ या कोई और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye, God bless you.